नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 9 Kritika का पाठ mere sang ki auraten, जिनकी लेखिका मृदुला गर्ग जी हैं, इसका मैं एमसीक्यू प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूं, क्योंकि इस बार आप लोगों को एमसीक्यू प्रश्न उत्तर पूछे जाएंगे। और बच्चों, Class 9 Kritika क्षितिज स्पर्श संचयन, इसका मैं एमसीक्यू बना चुकी हूं और क्वेश्चन आंसर समरी और फुल एक्सप्लेनेशन हिंदी व्याकरण भी मैं पढ़ा चुकी हूं। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, अभी मैं आप लोगों को mere sang ki auraten इसका एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ। एमसीक्यू एमसीक्यू का फुल फॉर्म होता है Multiple Choice Question. इसको इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न उत्तर कहा जाता है और हिंदी में बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर कहा जाता है। तो आप लोगों को यह प्रश्न इस बार पूछे जाएंगे, जिसमें चार ऑप्शन रहेगा, तीन गलत रहेगा, एक सही रहेगा। सही उत्तर आपको लिखने होंगे। तो शुरू करते हैं पाठ mere sang ki auraten का एमसीक्यू। पहला प्रश्न है, मेरे संग की औरत पाठ की लेखिका कौन है? क महादेवी वर्मा, ख मृदुला गर्ग, ग मन्नू भंडारी, घ महाश्वेता देवी। तो mere sang ki auraten पाठ की लेखिका मृदुला गर्ग जी हैं। ख नंबर उत्तर सही होगा। दूसरा प्रश्न है, लेखिका की नानी ने अपनी पुत्री की शादी किससे करना चाहिए? क उच्च उद्योगपति से, ख उच्च अधिकारी से, ग स्वतंत्रता सेनानी से, घ एक डॉक्टर से। तो लेखिका की नानी ने अपनी पुत्री की शादी किससे करनी चाहिए? इसका सही उत्तर है ग स्वतंत्रता सेनानी से। तीसरा प्रश्न है, लेखिका की परदादी ने पतोहू से पहले बच्चे के रूप में लड़की होने की मन्नत क्यों मांगी? क उसको लड़की लड़कों से प्यारी थी, ख वह पतोहू से घर का वारिस नहीं चाहती थी, घ लड़कियां घर का सम्मान होती हैं, घ परदादी लीक से हटकर चलने वाली महिला थी। तो लेखिका की परदादी ने पतोहू से पहले बच्चे के रूप में लड़की होने की मन्नत क्यों मांगी? इसका सही उत्तर घ है, यानी उनकी परदादी लीक से हटकर चलने वाली महिला थी, यानी परंपरागत भावनाओं से वे ऊपर उठी हुई थी और वर्तमान में जो चल रहा था उसी तरह वे चलने वाली महिला थी। चौथा प्रश्न है, लेखिका जब नौ वर्ष की थी तो उसके पिता ने उसे कौन सा उपन्यास पढ़ने के लिए दिया? क ब्रदर्स कारामाज़ोव, ख गोदान, ग मृगनयनी, घ चंद्रकांता। तो लेखिका जब नौ वर्ष की थी तो उसके पिता ने उसे कौन सा उपन्यास पढ़ने के लिए दिया था? इसका सही उत्तर है क ब्रदर्स कारामाज़ोव।
पांचवा प्रश्न है, लेखिका की कितनी बहनें थी? क दो, ख तीन, ग चार, घ पाँच। तो लेखिका की कितनी बहनें थी? इसका सही उत्तर है ग चार। छठा नंबर प्रश्न है, लेखिका ने किस दिशा में उल्लेखनीय प्रयास किया? क खेलना बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है, ख प्रौढ़ साक्षरता अभियान, ग बाल मजदूरी, घ शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है। तो लेखिका ने किस दिशा में उल्लेखनीय प्रयास किया? इसका सही उत्तर है घ शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है, इसके लिए वे प्रयास की थी। सातवां प्रश्न है, mere sang ki auraten पाठ के आधार पर बताइए कि कैसे इंसानों को श्रद्धा भाव से देखा जाता है। क धनी व्यक्तियों को, घ बड़े विद्वानों को, ग देश प्रेमियों को, घ साधु सन्यासियों को। तो mere sang ki auraten पाठ के आधार पर बताइए कि कैसे इंसानों को श्रद्धा भाव से देखा जाता है। इसका सही उत्तर है ग देश प्रेमियों को श्रद्धा भाव से देखा जाता है। आठ नंबर प्रश्न है, इजहार शब्द का क्या अर्थ है? क इच्छा, ख बदला लेना, ग शिकायत करना, घ रोना धोना। तो इजहार शब्द का अर्थ है, इसका उत्तर है क इच्छा, यानी इजहार शब्द का अर्थ होता है इच्छा। नाइन नंबर प्रश्न है, अपरिग्रह शब्द का क्या अर्थ है? क जिद्द न करना, ख किसी से कुछ ग्रहण न करना, ग दूसरे ग्रह की जानकारी रखना, घ दूसरे ग्रह का प्राणी। तो अपरिग्रह शब्द का क्या अर्थ है? इसका उत्तर है ख किसी से कुछ ग्रहण न करना। दस नंबर प्रश्न है, लेखिका की दादी किस प्रकार के व्यक्ति को सही राह पर ले आई? क एक झूठे व्यक्ति को, ख एक शराबी को, ग एक अपाहिज को, घ एक चोर को। तो लेखिका की दादी किस प्रकार के व्यक्ति को सही राह पर लाई? इसका सही उत्तर है घ एक चोर को लेखिका की दादी सही दिशा पर ले आई, यानी वह चोरी करना छोड़ दिया और अपना वो खेती बाड़ी का काम किया। ग्यारह नंबर प्रश्न, शादी के बाद लेखिका बिहार के किस कस्बे में रही? क डालमिया नगर, ख बिहरा, ग फूलपुर, घ भागलपुर। तो शादी के बाद लेखिका बिहार के किस कस्बे में रही? इसका सही उत्तर है क डालमिया नगर में। बारह नंबर प्रश्न है, लेखिका ने कर्नाटक के बागलकोट में कैसा स्कूल खोला? क हिंदी अंग्रेजी भाषा सिखाने वाला, ख अंग्रेजी कन्नड़ सिखाने वाला, ग हिंदी अंग्रेजी कन्नड़ सिखाने वाला, घ हिंदी कन्नड़ सिखाने वाला। तो लेखिका ने कर्नाटक के बागलकोट में कैसा स्कूल खोला? इसका सही उत्तर है ग हिंदी अंग्रेजी कन्नड़ सिखाने वाला।
तेरह नंबर प्रश्न है, अच्छा सॉरी, हाँ बारह तक इसमें दिया गया है। और बच्चों इससे पहले भी मैं ये चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ mere sang ki auraten, उसमें भी बहुत सारे आपको क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे, तो इसमें से भी आप कुछ याद कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। ज़्यादा स्टॉक हो जाएगा आप लोगों के पास, कहीं से भी आएगा तो आप इसका सही उत्तर लिख सकते हैं। और नीचे बच्चों देखिए, इसमें जितने भी एमसीक्यू मैं पढ़ाई हूँ इसका सारा उत्तर नीचे दिया गया है, तो मैं सारे में टिक कर दी हूँ, आपको देखने की ऐसे कोई खास दिक्कत नहीं होगा आपको। तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।